नमस्कार विद्यार्थियों। आपका जो पद्य भाग का जो पूरा कोर्स है, पूरा पाठ्यक्रम है, वो मैंने पूरा करवा दिया है। अब हम हिंदी गद्य की तरफ़ चलेंगे। गद्य में मैं आपको दो पाठ पहले ही करवा चुकी हूँ, जिसमें एक आचार्य रामचंद्र शुक्ल का क्रोध नामक निबंध है और मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, विद्यानिवास मिश्र का निबंध है, उनसे संबंधित मैं आपको प्रश्नोत्तर इत्यादि सब दे चुकी हूँ। तो अब हम आ, सबसे पहले बात करते हैं निबंध के महत्व के बारे में कि निबंध का महत्व क्यों है, क्यों हम निबंध के निबंध लिखना पसंद करते हैं, क्यों हम निबंध को इतना आदर भाव देना पसंद करते हैं कि क्यों हम निबंध क्यों है गद्य की महत्वपूर्ण विधा, तो हम इस बारे में बात करेंगे। निबंध का विवेचन करते हुए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है कि यदि गद्य कवियों या लेखकों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। बाणभट्ट की बाणभट्ट का जो बाणभट्ट ने एक सूक्ति दी थी, गद्यम कविनाम निकषम वदंती। गद्य जो है वो कवियों की कसौटी है या साहित्यकारों की कसौटी है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल उसमें एक बात अपनी जोड़ते हैं कि निबंध गद्य की कसौटी है। भाषा की पूर्ण शक्ति का विकास निबंधों में ही सबसे अधिक संभव होता है। शुक्ल जी के इस कथन से यह प्रमाणित होता है कि गद्य का पूर्ण विकसित और शक्तिशाली रूप निबंध में ही चरम उत्कर्ष को प्राप्त होता है। इसलिए भाषा की दृष्टि से निबंध गद्य साहित्य की सबसे अधिक परिपक्व और सबसे अधिक उन्नत उन्नततम रूप है। अन्य गद्य रूपों में भाषा केवल साधन न रहकर साध्य का एक अंग बन जाती है, परंतु निबंध में वह एक प्रकार से पूर्ण रूपेण साधन बनी रहती है। साधारणतः लेख और निबंध में हम बात करते हैं कि देखिए, हम जब लिखते हैं तो हम लेख भी लिखते हैं और हम जब लिखते हैं तो हम निबंध भी लिखते हैं। क्या अंतर है इसमें? तो साधारणतः लेख और निबंध में पर्याप्त अंतर होता है। लेख में लेखक का व्यक्तित्व प्रच्छन्न रहता है, छिपा हुआ रहता है और निबंध में उसका व्यक्तित्व ही सबसे ऊपर उभर कर आता है। यह व्यक्तित्वता ही निबंध का सबसे अधिक प्रधान, सबसे प्रधान और महत्वशाली गुण है। केवल एक इसी गुण के द्वारा हम साधारण लेख से निबंध को अलग करने में सफल हो जाते हैं। हमारे यहाँ प्राचीन काल में बौद्धिक तथा तार्किक विषयों की विवेचना के लिए निबंध का आश्रय ग्रहण किया जाता था, किंतु उसे उस रूप में आधुनिक निबंध की परिभाषा के अंतर्गत नहीं आ पाता था। आजकल हिंदी की अनेक पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित विभिन्न आलोचनात्मक लेखों में बहुत कम ऐसे होते हैं जिन्हें शुद्ध निबंध माना जा सके, क्योंकि उसमें न लेखक की वैयक्तिक शैली का प्रकाशन होता है, इसमें न निबंध की लेखक की वैयक्तिक शैली का प्रकाशन होता है, न ही लेखक का व्यक्तित्व उभर पाता है, न उनमें रसात्मकता ही होती है। लेख के द्वारा हमारे ज्ञान में वृद्धि तो होती है, परंतु निबंध में ज्ञान वृद्धि के साथ साथ भावोत्तेजन उत्पन्न करने की क्षमता भी रहती है, साथ ही साथ मनोरंजन भी। लेख में ज्ञान या चिंतन का रूप शुष्क रहता है और निबंध उसके इसी रूप को सरल और तरल और संवेदनशील बना दिया जाता है। लेख वर्णित विषय के मात्र परिचय और विवेचन तक सीमित रहते हैं। उन्हें ज्ञानवर्धक तो माना जा सकता है, परंतु रसोद्रेक करने वाला नहीं। साहित्य के अन्य विधाओं में भी जिस तरह रसात्मकता का होना अनिवार्य है, ठीक उसी प्रकार निबंध में भी रसात्मकता होनी चाहिए और यही रसात्मकता निबंध को साधारण लेख से भिन्न और श्रेष्ठ रूप प्रदान करती है और यह गुण निबंधकार के व्यक्तित्व के समावेश द्वारा ही उत्पन्न किया जा सकता है। इसलिए सफल और शुद्ध निबंध केवल उसे ही माना जा सकता है जिसमें लेखक जो निर्वैयक्तिक होते हैं, परंतु उनमें लेखक का व्यक्तित्व किसी न किसी रूप में मुख्यतया शैली, व्यक्ति चुटकियों के रूप में उभर कर ही आता है। निबंध लेखक की आत्मनिष्ठ व्यक्तिकता व्यक्ति सापेक्ष होती है, उसकी मात्रा में कमी हो सकती है, किंतु उसका सर्वथा अभाव होना असंभव है। निबंध लेखक के विचार गांधीर्य, अनुभव और प्रौढ़ता का परिचय देता है, परंतु वह एक विशेष मनोदशा में ही लिखा जाता है या विशिष्ट मनोदशा निबंध को व्यक्तित्व प्रधान बना देती है। आधुनिक कालीन निबंध विधा के बारे में अब हम चर्चा करते हैं। साहित्यिक रूप की दृष्टि से निबंध सबसे अधिक आधुनिक विधा है। साहित्यिक रूप की दृष्टि से निबंध सबसे अधिक आधुनिक विधा है। हिंदी साहित्य में काव्य, नाटक, कथा साहित्य आदि की पूर्व परंपरा विकसित, अर्धविकसित अथवा केवल अभिप्राय की दृष्टि से अवश्य मिलती है। यहाँ तक कि एकांकियों का पूर्व रूप भी हमारे यहाँ संस्कृत साहित्य में किसी न किसी रूप में प्राप्त हो जाता है, परंतु निबंध ही साहित्य का एक ऐसा अंग है जिसके पूर्व रूप के दर्शन हमें संस्कृत और हिंदी भाषा और साहित्य के संपूर्ण इतिहास को ढूँढने से भी भारतेंदु युग से पूर्व कहीं नहीं होते। जब हमारे यहाँ पहले हिंदी का पुष्ट और विकसित गद्य नहीं था तो उसका उत्कृष्टतम रूप निबंध कहाँ से मिलता? संस्कृत गद्य का रूप पूर्ण विकसित होता हुआ भी उसमें निबंध नहीं लिखे गए।
आइए अब हम पढ़ते हैं निबंध की परिभाषाओं के बारे में। संस्कृत साहित्य में निबंध का अर्थ है बांधना, अर्थात निबंध वह है जिसमें विशेष रूप से बंधन या संगठन हो, जिसमें अनेक विचारों, मतों या व्याख्याओं का सम्मिश्रण या ग्रंथन हो। हिंदी शब्द सागर में इस शब्द का अर्थ दिया गया है, निबंध वह व्याख्या है जिसमें अनेक मतों का संग्रह हो। परंतु आज का निबंध अपने पर्यायवाची शब्द ऐसे के अर्थ में ही ग्रहण किया जाता है, जिसका अर्थ है प्रयत्न। ऐसे शब्द की उद्भावना फ्रांस के मानतेन नामक सज्जन द्वारा हुई थी, जो आधुनिक निबंध का जनक माना जाता है। उसका कहना है कि मेरी इस प्रकार की रचना साहित्य की एक विशिष्ट नूतन पद्धति के संबंध में प्रयास मात्र है। यह प्रयत्न प्रयास मात्र होने के कारण मानतेन के निबंधों में विशृंखलता मिलती है। उसमें व्यक्त विचारों में संबद्धता नहीं है, परंतु मानतेन ने निबंध की सबसे बड़ी विशेषता वैयक्तिकता को प्रधानता देकर अपने निबंध लिखे थे। उसने स्पष्ट लिखा था कि यह मेरी अपनी भावनाएँ हैं, इनके द्वारा मैं किसी नवीन सत्य के अन्वेषण का दावा नहीं करता, इनके द्वारा मैं स्वयं को पाठकों की सेवा में समर्पित करता हूँ। फ्रांसीसी भाषा में इन निबंध को एसाई कहा गया है। अंग्रेजी ऐसे शब्द के इसी अनुकरण पर बना लिया गया था। आरंभ में निबंध में गंभीरता व तर्कपूर्ण विवेचन का कोई स्थान नहीं माना जाता था, क्योंकि विशृंखलता को उसका एक अनिवार्य लक्षण और गुण मान लिया गया था। इसी आधार पर प्रसिद्ध अंग्रेजी समालोचक डॉक्टर जॉनसन के शब्दों में निबंध मन की उस शिथिल तरंग का नाम है जो अनियमित और अपरिपक्व है, जिसमें क्रमबद्धता नहीं होती। यह परिभाषा निबंध के संपूर्ण महत्व को गौण बना देती है। अगर केवल क्रमबद्धता न हो तो ये माना जा सकता है कि संपूर्ण मन की शिथिलता अर्थात बुद्धि का अजीर्ण को उसमें कैसे स्वीकार किया जा सकता। एक अन्य विद्वान ने निबंध को किसी मजेदार और बहुश्रुत व्यक्ति के भोजनेत्तर एकांत संभाषण की संज्ञा दी है। इसी के आधार पर किसी ने निबंध को हंसी हंसी में ज्ञान का वितरण कराने वाला कह दिया था। निबंध के इस रूप की हंसी उड़ाते हुए एक विद्वान ने कहा था, निबंध लेखन कला का बहुत प्रिय साधन है, जिसमें लेखन में न प्रतिभा है न ज्ञान वृद्धि की जिज्ञासा, वही निबंध लेखन में प्रवृत्त होता है तथा विविधता और हल्की रचनाओं में आनंद लेने वाला पाठक ही उसे पढ़ता है। इस उद्धरण से निबंध के प्रति कोई अच्छी धारणा नहीं बनती, परंतु निबंध की उपरोक्त परिभाषाएं या विशेषताएं उसके आरंभिक रूप को देखकर ही निर्धारित की गई थी। एक अंग्रेजी शब्दकोश में निबंध की परिभाषा देते हुए लिखा गया था कि निबंध उसे माना जाएगा जिसमें प्रांजल और विशद शैली के माध्यम से किसी विषय का संपूर्ण प्रतिपादन एक सीमित आकार में किया गया हो। इस प्रकार यह पुराने और नवीन निबंध के रूप को भी स्पष्ट कर दिया गया है। कालांतर में nibandh का यथेष्ट विकास नहीं हुआ। उसकी संपूर्ण कविताओं को ध्यान में रखकर बाबू गुलाब राय ने उसकी निम्नलिखित परिभाषा निर्धारित की है। nibandh उस गद्य रचना को कहते हैं जिसमें सीमित आकार के भीतर किसी विषय का वर्णन या प्रतिपादन एक विशेष निजीपन, स्वच्छंदता, सौष्ठव, सजीवता तथा आवश्यक संगति और सभ्यता के साथ किया गया हो। <clears throat> आइए अब हम चर्चा कर nibandh के हमने आ, हमने nibandh की विधा क्या है ये पढ़ ली, हमने आधुनिक nibandh का स्वरूप क्या है, nibandh की विशेषता क्या है, nibandh कैसे लिखा जाता है। अब हम हिंदी में जब nibandh आया, हिंदी nibandh का जन्म कैसे हुआ, क्या पत्रकारिता का इस पर प्रभाव था या कैसे ये nibandh का निर्माण हुआ, अब हम इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे।